हुआ है किस टाकवर का उठ्ठ तर क्या घटना थी यह थानाच्भावनी शेत्र में जन्पद बस्ती में एक मुर्गी की पिकप का लूट हुई थी तीन बटे चार की रात को और उसी गैंग द्वारा एक साथ बटे आट की रात को भी मुर्गी के पिकप की लूट हुई थी इसमें एसो जी, स्वार्ट और थाना चावनिकी पुलिस में 24 गंटे में अनावरन कर लिया है। इसमें साथ अभियुक्त गिरफतार हुए हैं। बबलु एहमद और उसका भाई एक पोल्ट्री फॉर्म गॉंडा में चलाते हैं। इनका फ्लान था कि कोई मुर्गी की पिकप आ रही है, उसको रुकवाना, फिर उसके ड्राइवर और कंड़क्टर को अपनी गाड़ी में बैठा देना। और जो मुर्गी यहां थी वो अपनी दूसरी पिकप साथ में चलती है। उसमें सिफ्ट कर देना। इसमें साथ लोगों गिरफ्तारी हो गई है। दो लोग वानशित हैं अभी जिनकी गिरफ्तारी का प्रयास जा रही है। गिरफ्तार करने वाली टीम को 15,000 का इनाम गुसित किया गया है। इसमें गाड़ी जो यूज हुई है, स्कॉर्पियो पिकप और एक तमंचा बारा बोर और दो जंदा कार्टूस और कुछ पैसे जो छीने गए थे रिकवर हो गया है। यह बहुत अच्छा सराहन ये कारिय हुआ है। इन पर गैंग्स्टर और कड़ी से करवाई की जाएगी। जिन अभ्योगतों के अपतारी हुई है क्या उनके उपर और भी अपरादिक मुकदमे दर जाए। इसमें हैं हैदर और कुछ दो लोगों के ऊपर चोरी और कुछ अन्नी अपरादिक इतियास निकला है ज़्यादा तर यह गोंडा के रहने वाले वही के आसपास के गाह के करीबी दूस्त है। टिक सकते हैं। तैंक यूश्टर रहिए।